जिस लिए आज की क्लास या आज का जो समवाद है वो बहुत ही महत्वपून है और उस पर दो विद्धार्थी हमारे साथ है जो अपनी समस्चाओं को लेकर के मेन की तयारी कैसे करें उसको लेकर मेरे साथ हैं इसके अलावा आप सब लोग भी बैठे हैं तो हमारे पिछले 20 साल के अनुहव के आधार पर आपको ये बताने की कुछिस करेंगे कि कैसे अच्छी तयारी की जा सकती है और कैसे इस मेन एग्जामनेशन को किलियर किया जा सकता है गुडिनी सर मेरा नाम अशोक है और मैं जोद्पू करेंने वाला हूं सर इयर 2020 में मैंने मेरा LLB का ग्रेजुशन किया था नैशनल और यूनिशिटी राची से उसके बाद से लेकर इस आर जेस तक मैंने कहीं बार यूपेसी का टेम्ट्स दिये हैं आरेस का टेम्स दिये हैं हर बार सर उनर्टरम्स के अंदर मैं पेल रहा हूं इसके बाद मैं सोचा काफी तो जुडीशुशन के मेरा करियर औप्ष्ण मनाने का निर्ने लिया तो क्या यह एक बेटर आप्शन मेरे लिए फ्यूचर में बन सकता है क्या जो मैंने डीसिजन लिया है यूपी एसी और आरेस को छोड़ के और जो डीसी के तर्फ आने का क्या यह सही है और कितना अमेर को यह हेल्फ कर सकता है आगे असोक आपके परिवार वालों ने आपको नेशनल लोग इंवस्टी भेजा आप बिलियन्ट इस्टुएंट है आपके परिवार ने निश्यत ही आपसे बड़ी बड़ी उम्मीर पाल रखी है चाहे तो आप जुडिस लफसर बनो चाहे आप आपने जैसा बनाया आरेस और तो चाहे आप आप आई एस बनो या इपेस बनो या आरेस बनो आर्पेस बनो उम्मीद है बहुत उंची है लेकिन आपने जो बात बताई मुझे कि नेशनल लोग इंवस्टी से लॉक अनने के बाद लोग अपके आपने 2020 में 2020 में उस समय किया आपने लोग जब कोरोना का टाइम था तो कोरोना का टाइम था उसके बाद फिर आपने UPSC की प्लपेशन की तो बहुत सारे स्टुएंट करते हैं UPSC कभी मैंने भी की थी लेकिन आज जुडिशरी से अच्छा केरियर कोई दूसरा इस समय नहीं है उसके पीछे बहुत सारे कारण है एक तो आपकी इं कोई disturb करने वाला नहीं है according to law जो decision आप लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं तो एक बहतर केरियर है दूसरी जीवन जीने के लिए अच्छा पद अच्छा पैसा और समय भी चाहिए तो जुडिशरी में इस सारी चीज़ें available हैं आपको साड़े दस बज़े से साड़े चार बरी तक काम करना होता है और आपके कोट के मामले में काम को छोड़ दिया जाब काम कितना करना है काम के टार्गेट्स तो होते ही हैं जुडिशरी में भी आने लग गए हैं बाकी आप answerable नहीं है आपने according to law जो भी decision दिया तो ठीक है आपका decision गलत भी हुआ तो उसकी appeal हो जा मानना है कि मैं UPSC की तेयारी मेंने खुदने भी की हुई है RS भी दिया हुआ है इन में सबसे बहतर carrier आपने अब चुना है और रही बात ये कि अभी RGS अभी दिया था तो अभी आपका क्या score रहा अभी मेरा score 69-68 के आसपास में है पिलाई देखो 68-69 की यहां तक बात है वह आपको अपने को सेफ समझना चाहिए मैं थोड़ासा 23 जून पर चला जाता हूं 23 जून के दिन क्या किया मैंने मैं कुछ सेंटर्स पर खुद गया और जैसे ही पेपर छूटा तो पेपर छूटते ही मैंने कुछ स्टुएंट से पूछा रैंडम जो मुझे नहीं जानते थ मैंने यह पूछा पैपर आपका तो ऐसा मैंने तैकर रखा था कि मुझे 10 इस्टुएंट से पूछना तो इस इस्टुएंट से मैंने जब पूछा तो आठ ने तो मेरे से यही कहा कि पेपर टफ आया है और पेपर सीधे सीधे कुश्शन्स नहीं आये हैं अबिकेशन उसके बाद फिर मेरे जैसे पेपर खतम हुआ एक बज़े के आसपास से राइस्थली के स्टुएंट्स के बहुत सारों के फोन आने लग गए और उन्हों पूछना सुरू कर दिया कि सर क्या कट अफ जाएगी सच यह है चाहे मैं कहूं चाहे कोई और इंसिटूट वाला कहे कट ओफ की सही बात तो रायस्तान के चीफ जस्टिस कोई नहीं पता कोई नहीं पता सकता का कट ओफ क्या जाएगी कट ओफ तो सारे स्टुएंट्स के मार्क्स जब कंप्यूटर में डलेंगे तब पता लगेगा क्या जानी है ये एक अनुमान मात्र है अब अनुमान की जहां तक बात है देखो जितनी वेकेंसी हैं उनका पंद्रह गुना पास किया जाना है पंद्रह गुना के हिसाब से एक तो साड़े तीन हजार के आसपास पास होंगे बलके ज्यादा भी हो सकते हैं क्योंकि जितने भी सरकिल होंगे जैसे सरकिल का मतलब क्या कहना चाहता हूँ जैसे एक जनरल कैटेगरी का सरकिल है जनरल के जितने भी स्टुएंट बैठे हैं राजस्थान के और राजस्थान से बाहर के चाए वो गल्स हैं चाए बॉईज हैं वो सब जनरल के कैटेगरी में आएंगे वो सारे के सारे students का एक circle होगा उनका competition केवल उनी students के साथ है फिर general girls का तो जो general girls राइस्थान की है उनने 30% reservation मिला हुआ है उस category में तो उनका एक circle बनेगा फिर OBC के boys का एक circle बनेगा उनका OBC OBC के boys के साथ ही competition है फिर OBC girls का circle बनेगा फिर उनका उनी के साथ competition है फिर SC boys का बनेगा SC girls का बनेगा ST का बनेगा तो इतने सारे के सारे category हैं और उन category का जो last number है वो सारे के सारे पास की जाएंगे जैसे एक number कोई सा number है जिस पर मान लो 60 आया तो 60 पर 20 student fall कर रहे हैं तो 20 के 20 पास होंगे ऐसा नहीं होगा कि 20 में से 60 वाला एक ले ले तो 20 जैने एक ही number पर हैं तो वो सारे पास होंगे दूसरा असुख क्या है कि जितने students हैं जैसे 90 plus score करने वाले मेरे इसाब से जो मैं मानता हूँ 90 plus score करने वाले students maximum maximum इस paper में 50 हो सकते हैं maximum 50 से ज्यादा नहीं maximum बता रहा हूँ ये फिर 90 80 to 90 के बीच में जो student फॉल करेंगे करीब परीब 300 के आसपास होंगे कितने 300 के आसपास फिर 70 से 80 के बीच में जाएंगे तो करीब 1000 student फॉल करेंगे तो अभी तक देखा जाए तो 1300 और हम 100 भी मालने हो 90 प्लस वालों को तो 1400 student हुए फिर 70 से 60 के बीच में जो जाने वाले student है वो कितने होंगे फिर इनमें ही आते चले जाएंगे तो कट ओफ जितना experiment सोच रहे है उतनी जाने की संभावना नहीं है तो सर कितना सेफ को हम लेके चले के हम मेंस की तैयारी कर सके है और किन को मेंस की तैयारी करनी चाहिए ये पेपर देने के बाद में बड़ा विक्स कट ओफ नहीं बताया सकती अनुमान लगाया जा सकता है तो मेरे अनुसार करी-्परी 60 något के के सारे इस्टुएंट्स को मेंस की तैयारी करनी चाहिए अब बात आती है कि मेंस की तैयारी किसे करनी चाहिए मेरे इस बार एक दिमाग में एक बात आई है किस देखो हो सकता है आप मेंसे कुछ लोगों को ना पता हो RGS में pre होता है pre स्रिफ एक छटनी का काम करता है जितने सारे इस्टुएंट बैठे उनमें से कुछ इस्टुएंट जो मेंस दे सके उन इस्टुएंट को छाटा जाता है फिर जो मेंस के लिए prepare हुए है वो उसके आधार पर merit बननी है merit किसकी बननी है ठी टाइम्स पास करने है जैसे अभी 222 सीटे हैं 222 का तीन गुना मतलब 666 लोग हो गए तो करीब परीब 670 75 के मानलो क्योंकि लास्ट नमर उसमें भी पास होते हैं तो पौने 700 के आसपास इंट्रिवू का कॉल होना है अब इंट्रिवू के लिए जिन लोगों का कॉल होना है वो लोग आधार क्या है सेलेक्शन का सिर्फ और सिर्फ मेन एग्जामनेशन अभी क्या हो रहा है कि पौने गता होना है लोग तो इस बार मैंने ये सोचा कि जितने स्ट्वूंट्स ने हमारे आउझ से तियारी की हम सारे अपने स्ट्वूंट्स से ये कह रहे हैं कि उन्हें भी मेन की तियारी साथ-साथ करनी चाहिए या तो उन्होंने छोड़ी दिया ہے उन्होंने का जी हमें तो आगे एक्जाम ही नहीं देना तब तो बात अलग है लेकिन यह एक्जाम देना है तो उन्हें में एक्जाम देना चाहिए और साथ के साथ जिस दिन रायस्तान हाई कोट में एक्जामनेशन कराएगा फर्स्ट पेपर जिस दिन होगा तो जिस दिन फर्स्ट पेपर होगा उसके नैस डे हम रायस्तली के सारे स्टुएंट्स का उसी पैटर्न पर उसी पेपर को उठा कर पेपर वही होगा जो वहाँ पूछा जा रहा है उस पेपर को यहां करवाएंगे उन्हीं स्टुएंट्स स और दूसरा पेपर जिस दिन होगा उसके नैस डे दूसरा पेपर यहां करा लेंगे तो उन्हें ये पता लगेगा कि वो कितना कर पाएं वहां राइस्तान आई कोट में वहां के जो जजिस बगरा हैं वो लोग कॉपी चेक करेंगे और यहां हम चेक करेंगे तो आपको यह पता लग पाएगा कि आपने कहां कहां stand किये और चूंकि में की ही तयारी करनी चाहिए जिस student की मेंस की तयारी बहुत अच्छी है उसे यह देखना नहीं पड़ेगा कि प्रिलिम्स में होगा या नहीं होगा क्यों कि प्रिमें उसका स्कूर अपने आप 80 के आसपास 75-80 के आसपास रहेगा तो मेंस पर फोकस करना चाहिए पहले से तो जो student आप कह रहे हो कि मेंस की तयारी कैसे किन-किन को करनी चाहिए उनमें मेरा ये मानना है कि जिनों ने भी पांचात महीने पढ़ाई करके पिलिम्स की तयारी करके पिलिम्स दिया था उन सब को मेंस पढ़ना चाहिए क्योंकि आगे भी तो काम आएगा तो उन्हें में एक्जाम देना चाहिए मेरा प्रशन ये है कि मेंस के अंदर आंसर एकिंग को बहतर कैसे बना कैसे एक उच्छा स्पोर हम इंट्रोड़क्शन स्टार्ट करें कैसे अपने अंसर को लास में कंक्लूट लिया जाए बिल्कुल ठीक है मेहल बहुत अच्छी बात आपने कही और प्रश्ण भी बड़ा अच्छार थक है जितने भी स्टुएंट है वो सारे यह जानना चाहते हैं जितने ज्यादा माक्स लाओगे उतना ही मेरिट में आओगे तो उसके लिए क्या किया जाए यह प्रश्ण बड़ा अच्छा है देखो एक उधारान से हम इस बात को लेंगे पहले हम एक पेपर को देखें पेपर में आता क्या है जैसे हम सिविल के पेपर की बात करें तो सिविल के पेपर में क्या आएगा तो 80 माक्स का तो आपका लो आएगा 80 माक्स का तो आपका लो का पेपर आएगा 20 माक्स में वो भी लो का ही पेपर है लेकिन judgment writing और issues का settlement civil के paper में आ जाएगा इसके अलावा criminal के paper में judgment writing और charge framing आ जाएगा तो ये जो 20 number हैं जिसे student सामानतर तोर पर हुआ समझते हैं गवराहाट होती है उस वो सबसे सरल पार्ट है जैसे मैं थोड़ा सा Charles की बात करूँ के चार्ज के ऐसे लगाना है तो चार्ज आना है 20 मास का क्रिमिल लोग के paper की बात कर ले पहले तो क्रिमिल लोग में 20 मास का चार्ज आना है 20 मास का चार्ज प्लस judgment writing ददस नम्मर के दोनों आने कितना बड़ा score है एक तरह से मलब किसी एक act को पढ़ने से मैं इतना इसको नहीं होगा जितना इसमें होगा तो ये और ये सबसे सरल पार्ट यही है इस पूरे पेपर का सबसे सरल कैसे जैसे एक एक एक्जाम पर लेते हैं एक आदमी एक आदमी मान सरोबर का रहने वाला है और वो मान सरोबर का रहने वाला ब्यक्ती नहीं राइस्थान पत्रका में अख़वार में एक एड़ देखा और उसमें कहा कि यहां से बसें राम मंदिर को देखने जा रही है नया मंदिर मना है तो वो परिवार सहित, सारे परिवार सहित राम मंदिर देखने के लिए आयुद्या चला जाता है आयुद्या से राम मंदिर देखके बड़े खुसी खुसी आता है बापस आता है तो देखता है कि घर का ताला तूटा हुआ है सारा समान őलरी वैलरी सब चोरी हो चुकी है उसके टी वी और ये सब फूटे पड़े हैं अब मांसरुबर थाने जाता है मांसरुबर थाने जाता है तो इस बात को जो भी घटना करम था उसको लिखता है F.I.R. दर्स कराता है कि सर मैं और मेरा परिबार अयोध्या में राम मंदिर के दर्सन करने के लिए चला गया था और बापस जब आया तो मेरे घर के ताले तूटे पड़े थे मेरे यहां से सारा सामान दस लाग की जोलरी चली गई है और अड़ोसी पड़ोसी को पूछा तो उन्होंने यह कहा कि दिन में तो हमने किसी को देखा नहीं या गुस्ते आते आते लेकिन यह सायद रात में ही हुआ है ठीक है यह घटना उसने लिखा थी अब यह घटना आपके एक्जाम में पूछ ली जाती है कि इस पर चार्ज फ्रेमिंग करो तो चार्ज फ्रेमिंग कैसे करोगे चार्ज फ्रेमिंग तो चार्ज में चार्ज में एक फॉर्मेट दिया हुआ है CRPC में एक फॉर्मेट दिया हुआ है जिस में भी लिखा हुआ, हिंदी में भी लिखा हुआ, as it is format को आपको पक्का याद करना है, जैसे, जब थोड़ा सा पीछी चलें, चार्ज लगता भी कैसे है, पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन करेंगे, इन्वेस्टिगेशन करने के बाद, जो भी उनका संबंदित मेज किस आदमी ने चोरी की है, तो पता लगा कि उसमें दो लोग पकड़े गए हैं, या एक आदमी पकड़ा गया है, कि इस आदमी ने चोरी की है, कैमरों में आ गया, तो उसकी रिपोर्ट सहित उस आदमी को कोट में पेस कर दिया, कोट में पेस कर दिया, जैसे ही उसके सामने मजिस्टेट के सामने ले जाएंगे तो मजिस्टेट से कहेंगे सब देखो यह हमारे पास एविडेंस हैं इन एविडेंस के हमा आधार पर यह साबित करना चाहते हैं और यह फुटेज हैं कैमरे की फुटेज कि यही यह आदमी है, इसने चोरी की, रात में यह जा रहा आ रहा है, और घर में गुस्ते भी देखा, और निकलते भी देखा, सामान लेते हुए निकलते, यह सब चीज है उसने एविडेंस के दिखा दिया, तब मजिस्टेट क्या करेगा, कि एक चार्ज की डेट होगी, तो वो उस का नाम है, X, Y, Z, के उपर, यह आरोप लगाता हूँ, कि इतने तारीक को, इतने तारीक को, इस रात, आपने, फ़ला व्यक्ति के घर में, गुस्कर, चोरी की, जो, इस नियायले के, संग्यान में, या कॉग्नियंस में है, और मैं, निदेश देता हूँ, कि आप पर, चार्ज लगाया जाए, अब भारती दंड सहिता में, परवासिता पराद आ गया, ऐसे करके, आपके, अब समस्या क्या है, चार्ज का फॉर्मेट तो आपको, CRPC में दिया हुआ है, यह दो तिन लाइने है, अब क्या है, कि जितने एक्षन, उतने सेक्षन लगते हैं, जितन में रात में गुसा या दिन में गुसा, तो सेक्षन बदल जाएगा, रात का सेक्षन लग होगा, दिन का सेक्षन लग होगा, तो रात में गुसा, तो सेक्षन लग लगेगा, आज पड़ोस में देखा, उसने कैमरे लगे हुए, कैमरों से बचते बचाते गया, तो वो लर और उधर से भी डोली कूद कर गया तो यह house breaking हो गया यह क्या हो गया house breaking हो गया ग्रह बेदन तो house breaking का section लगाना पड़ेगा अब यहां तक यह बात हो गई अब यह देखना पड़ेगा कि एक तो चोरी हुई तो चोरी में भी आपको यह देखना है कि जैसे सामाने तोर पर student का सोचता है 379 लगा दो 378 में चोरी परवासित है 379 में चोरी की punishment अरे चोरी की punishment 379 लगा हो तो गलत हो जाएगा 380 में जाना पड़ेगा क्यों जाना पड़ेगा क्योंकि किसी building में किसी tent में या किसी में भी चोरी करेगा इसे जैसे मानलो उसे 452 का चार्ज लगाना है 454 का चार्ज लगाना है उसे समझना पड़ेगा कि 452 का लगाना है या 454 का लगाना है अब इन में क्या थोड़ी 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 अंतर है थोड़ी थोड़ी अंतर है तो चार्ज स्टफ नहीं है इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि जो घटना करम समाज में होते हैं आप बना हुए कहां से कोई नो कोई घटना जो सोसाइटी में घट रही है उसी को तो रखोगे उसी घटना को आपने रख दिया उस घटना के आधार पर जैसी भी प्रोबलम आई उस प्रोबलम के आधार पर ये आपको चार्ज बनाना है तो घटना से संबंदित जैसे चोरी लोग करते हैं, लूट करते हैं डकेतियां डालते हैं, रेप करते हैं छिड़ खानी करते हैं इस तरह की घटनाओं से संबंद जो important important है उसके लिए student को सारे student को जो मैं means वाले student से अपक्षा करता हूँ और मैं उनसे suggest करता हूँ कि सबसे पहले तो उन्हें schedule को CRPC में दिये हुए schedule को जिसमें available, non-vailable, cognizance, cognizable ये सब दिया हुआ है और punishment भी दिया हुआ है वो आपको पक्का याद करने चाहिए करीब करीब IPC के 100-500 section अब उसमें कौन से section याद करने है अभी आप प्री दे रहे थे तो प्री में आपने अलग type के sections को पढ़ा जैसे आपने पढ़ा 76 से लेकर 106 तक है वो sections अभी यहां use में नहीं आ रहे है वो judgment में तो काम आ जाएगा लेकिन यहां use नहीं आएगा पनिस्मेंट में जब चार्ज बनाओ तो चार्ज तो पनिस्मेंट के section से बनना है तो पनिस्मेंट के section आपको पक्के याद करने पड़ेगी जिससे ततकाल टिक कर जाए कि अच्छा ये वाला section लगेगा तो घर में गुषने का लगाया फिर उसने लिखा कि मेरे टीवी वी वगएरा सब फोड दिये थे तो सब फोड दिये थे चूंको magistrate चार्ज लगा रहा है तो आपको ये भी ध्यान दखना है कि सब चीज़ां तोड़ दी थी बिस्फोड कर दिया था ऐसा गुष सब्द दि क्या है अपने जहन में रखनी होगी यदि यह जहन में नहीं है न तो फिर चार्ज गलत हो जाएगा उसमें खेली सेक्षन का है मतलब क्या समझ में आए कि जो घटना करम दिया हुआ है उस घटना करम में कौन-कौन से से सेक्षन लगेंगे सेक्षन से ही हमें पता लग जात तो हमारे तत्काल दिमाग में आजे कि अच्छा 382 दिया हुगा, कहीं चोरी गंदे गया होगा और कोई बचाब का हत्यार वत्यार साथ ले गया हुगा, चाबू ले गया हुगा, पिस्टल ले गया हुगा तो ये सारी कहानी हमारे सेक्षन के नम्मर से घूम जाती है वही आपके घूमनी चाहिए, तो ये काम आपको चार्ज में करना होगा तो जिससे आपका सांदार चार्ज हो गया, जब अच्छे से चार्ज हो गया अच्छा, इंपोर्टेंट क्या है, कि यहाँ पर टाइम लिमिट है वहाँ आपके पास समय का अभाव है तो कम समय में लिखना है सब कुछ तो चार्ज को भी ब्रीफ में लिखना है जो लाइन दिये हो रखी है, उन्ही लाइनों में लिखना है, परफेक्ट चार्ज वो ही है अच्छ, दूसरा जैसे CRPC में आपने देखा होगा 121 के 121 के चार्ज को लिख रखा है मैं मजिळस्टेट आप पर चार्ज लगाता हो, जो आपने 18 सरकार के बुर्द युद्ध किया है और इस तारीक को किया है और इस नियाले के को अगनियंस में है और मैं अणिदेश देता हूँ कि आप के ऊपर 141 सरकार के बुर्द युद्ध करने का आरोप लगाया जाए और विचारन की आजाए तो ये लायने जो लिखी हुई है as it is perfect, मेरे लायनों में सब्दों में कोई थोड़ा बात फिर उपर नीचे हो सकता है तो ये आपको perfect pack का याद करना है, 4-5 लायने है एक बाल लायने याद कर लिए तो आप किसी का भी चार्ज लगात होगी ये आपका चार्ज हो गया, अब आते हैं हम judgment जैसे के मेरे लने कहा कि अच्छा answer कैसे लिखें अच्छा answer का मतलब है कि bear act के कितने नजदीक है bear act से जतना दूर उतना ही खराब bear act के जतना नजदीक उतना ही अच्छा तो bear act के नजदीक होना चाहिए आपका दूसरा जैसे ही आप नेने लिखने बैठे तो नेने में नेने कैसे लिखा जाता है सबसे पहले ऊपर ये तेय करना हैं जैसे अभी चार्ज लगा रहे थे तो उस सारा चार्ज था Magistrate ट्राइल का Magistrate ट्राइल है तो ये ट्राइल और ये सब चीजे कहां से पता लगेंगे आपको उस सीडूल देखने से सीडूल पक्का याद करना है यहां हमारी class में हम हरा हाल में याद करवाएंगे उसको तो सिटूल पका याद कर लिया तकार आपको पता लगजाए यहाँ से यह है फिट ट्राइल के वारे में पता लगजा अच्छा ही इसकी ट्राइल मजेस्टेट करेगा जहां ट्राइल सेशन की है तो वो लिस्ट में दिया हुआ है कौन ट्राइल करेगा फिर आप उसके जज्जमेंट को लिखोगे तो सबसे पहले एफाई आर का ब्रीफ जो एफाई आर कैसी लिखी है उसी को ब्रीफ में लिखते है कि मानसरोबर थाने में इसास है कि एफाई दर्स की गई थी कि फलाँ आदमी ये मंदिर दर्सन करने गया था और उसके घर में छोड़ी होगी उसको ब्रीफ में लिखना फिर इस्यूस क्या क्या है और वो सारे के सारे गवाह कौन-कौन से तो प्रोश्यक्रिविशन बिटनेर्स नम्बर बन ने ये कहा तू ने ये कहा थिर ने ये कहा फोon ने ये कहा और जो जो अर्टिकल भी महलो कोई चीज है परामत की पुलिस ने वो सारी की सारी वो आ जाएंगी camera बगएरा के footage आ जाएंगे तो इनको आँ और वो अपने defense में क्या क्या कहता है 313 के बयान करा हो defense में क्या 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 कह रहा है तो यह जितनी बात है बताएंगी मैंने जब हम इसका बार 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 अभ्यास करेंगे तो easy है यह सबसे easiest part है कोई student इसमें 0 ला सकता है और कोई student इसमें से 15-16 ला सकता है क्योंकि इसमें गलत होने की कोई सम्माव नहीं है mathematics की तरह है और सबसे सरल ही है इससे सरल कुछ नहीं है बाकी सबसे बाकी चीज़ तो tough है सरल क्यों है fix है, format है, adjective करना है आपको अपना दिमाग ही नहीं लगाना और मैंने आपको बता दिया कि यह चीज़े है इसमें करने है ऐसे ही civil में भी है थोड़ा टाइम ज़्यादा हो जाएगा इसलिए civil पर बहुत ज़्यादा लंबे चले जाएंगे तो यह एक तो यह दूसरी जो मेहुल पूछ रहे थे अभी का अच्छा आंसर कैसे लिखे उसके लिए इस्टुएंट्स को यह करना चाहिए कि उन्हें किस तरह जैसे थोड़ा देर पहले असो का आपने पूछा था कि कोशन बैंक होने चाहिए क्या पूछ रहे थे वो तयारी कैसे कर सकते में इसके तो कोशन आंसर फॉर्मेट होगा हम पास्टे के कोशन बैंक बनाएंगे उसका ही आंसर लेकिए उसको वहीं से तयार करेंगे बट पेपर पैटर्न ऐसा है कि चेंज होता जा रहा है तो प्रैक्टिकल कोशन भी आ जाएंगे उनको फिर हम कैसे अप्रोच करेंगे एक उधारन से लेते हैं अभी जैसे हमने किन Gal qui बात की एक तो आपने बियर डेक्ट है तो बिहरेक्ट में कोई केस लग नहीं दे रखे जो findings है Supreme Court की और High Court की वो नहीं दे रखी है तो उन findings को उन findings को जब दिया ही हुआ नहीं है जब दिया हुआ नहीं है तो उसके लिए क्या करेंगे उसके लिए ये है कि आप अपने notes बनाओ अब आप कहोगे सर, notes के लिए तो बहुत कम time है बिल्कुल सही बात है notes के लिए बहुत कम समय है तो फिर उसके लिए क्या करें एक तरीका है उसका जैसे सबसे पहले आप मैं preamble से ले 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 ताम preamble का example ले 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 ताम तो मालो Indian constitution की preamble आप तयार कर रहे है तो preamble को तयार करने से पहले preamble पर आए हुए सारे questions को एक जगे लिख लो एक जगे लिख लो फिर उनके answers को अब जब देखोगे तो question लिखते ही तब आपको पता लगेगा का अच्छा ये question तो है लेकिन इसके सब्द घूम गए है question तो वही है हर बार सब्द घूम रहे है question वही पूछ रहा है तो जब देखोगे तो 4-5 तरीके की question बनते हैं इसके अलाबा questions नहीं बनते अब मानलों आप question आप सब्द फॉम में पढ़ोगे जैसे एक question पूछा कि आया हुआ question है कि what is the significance of preamble of Indian constitution nowadays ये question उनके पूछ लिया कि जो Indian constitution की preamble है उसकी आज की तारीक में क्या उपयोगिता है क्या प्रसांगिता है सब्द बदल जाते हैं तो ये पूछ लिया तो राइस्थान के ADJ exam में आया वही exam में फिर UP में आया PCSJ में आया ऐसे करके वही question घूम गया कही जगे फिर दूसरे एक question और पूछा भारती सम्मिधान में सम्मिधान की आधार सिला क्या है और उस आधार सिला में amendment की limitations क्या है अब इस question को पूछ लिया है अभी भी preamble ही पूछ रहा है वो लेकिन ये नहीं कह रहा आप से के preamble लिखो उसने नहीं कहा कि आप preamble जैसे कहीं preamble आगया तो ततकाल इस्टुएंट सोचता है preamble लिखो वो preamble लिखना सुरू कर देता है भाई preamble तो आप से पूछ ही नहीं preamble डारेक्ट आप पूछने में तो यहां question बदल गया यहां हो जो पूछ रहा है कि preamble में कौन-कौन से amendment हुए उन amendments में क्या-क्या बेवस्थाएं सुप्रीम कोट ने दी और उन बेवस्थाओं के संबन्द में जो parliament थी parliament ने क्या-क्या amendment किये उन amendments को कब-कब unconstitutional declare किया और last इस सितिक क्या बनी तो उसमें आगया कि basic instruction में आप change नहीं कर सकते बाकी constitution के किसी भी इससे में change करिए तो यह आगया सारा तो आपके दिमाग में आगया अब आपको तयार कैसे करना चाहिए question answer में तयार नहीं करना चाहिए question answer में तयारी करना सबसे ज़्यादा उव है कारण है पहले question का answer लिखा दूसरे में कुछ-कुछ उससे मिलता जो ता फिल लिखा तीसरे में कुछ-कुछ मिलता जो ता फिल लिखा आपको लगेगा रहे यार यह तो आपका कोई भी important कोई भी part पका याद नहीं होगा तो क्या करें उसके लिए उसका एक ही तरीका है जो topic बाइस त्यारी करो topic बना लिया preamble भी लिख लिया आपने preamble के नीचे जो भी important थे वो लिख लिए उनमें जो जो आने हैं वो लिख लिया जो जो आना है वो लिख लिया अब वो सारा आपने लिख लिया उसे पका याद किया अब preamble पर कुछ भी पूछो टेडा मेडा कैसा भी पूछो question कैसा है अब चाहे हो सकता है बहुत sort type का question है पंदरे सब्दों में वाला है हो सकता है ती नमर का question है हो सकता है बड़ा question आए तो सभी के answer देने में section बन जाओगे और पका भी याद कर लोगे otherwise तो पका याद होगा ही नहीं कभी क्योंकि एक चीज़ को आपने दस बार revise किया या दस चीज़ों को एक एक बार तो दस चीज़ों कमजोर रही तो ऐसे करके कर सकते हैं मेहुल जो आपने person पूछा है कि मालो बड़ा question पूछा है तो उसमें दो बाता हैं पहले आपको अपने answer में answer के format को तैय करना चाहिए कि जैसे question जो को भी question आया उस question में आप underline करो पहले तो कि कौन सी चीज पूछी जा रही है जो पूछी जा रही है तो आप देखोगे कि वो तीन-तीन नम्मर वाले तीन question का टुकड़ा है तीन-तीन question के एक तरह से तीन question मिक्स है तो पहले उस question का answer दो फिर दूसरे वाले का answer दो फिर तीसरे वाले का answer दो अब आती है आपकी case law की बार case law सिर्फ इसलिए नहीं डालना है कि एक बड़ा question है तो हमें case law डालना है भाई आप पर कोई available ही कोई नहीं है तो मत डालो यद अबैलेबल है तो जरूर डालो case law कौन से important होते हैं केवल वो important होते हैं जो कोई principle establish करते हैं हर case law important नहीं होता जैसे मालो आप कोई fundamental rights पर question का answer दे रहे हैं जैसे article 21 पर कोई question पूछा हुआ है तो वहाँ पर article 21 तो deadline का है वहाँ पर आपको case law के माध्यम से ही क्योंकि supreme court नहीं उसे elaborate करते चले गए elaborate करते चले गए बहुत लंबा लिखा है तब आपको वो सारे cases बताने पड़ेंगे कि इस case में supreme court ने जीवन के अधिकार को ये माना इस case में ये माना उन cases के माध्यम से आपको answer देना हुआ क्योंकि बिना case के answer तो ये answer ही नहीं दे सकते हैं तो it will depend on question कि which type of question is asked कैसा question पूछा जाता है ये उस पर depend करेगा अब आती है conclude करने की तो जैसे ही आप प्रशन का उत्ता लिखना शुरू करते हैं तो प्रशन पूछा क्या गया है conclude उसी बात से करेंगे जो पूछा गया था जो बात आपको पहले पूछी गई थी उसका answer उस रूप में प्रॉपर आना से ही है यदो वो नहीं आ रहा है तो मतलब ही नहीं है उसका तो ये जरूरी है सर कितना टाइम हम 23rd June से मान सकते कि में उस लौरान में हो जाएगा देखे समय सभी को बराबर मिला हुआ है किसी को कम और किसी को ज़्यादा नहीं मिला हुआ अभी से सुरू करेंगे तो तीन चार बातें समझने योगे है पहली बात तो आप लोगों के पास एक सांदार मेंटोर जरूरी है क्योंकि it is just race for merit उस merit में आने के लिए आपके पास mentor होना चाहिए उस mentor बार बार आपको उससे discuss करना होगा सर मेरे सामने ये दिक्कत आ रही है मेरे को notes बनाने में दिक्कत आ रही है या मेरे को जैसे कभी मैं bear act पढ़ लिया कभी कुछ पढ़ लिया तो कभी कहीं fix नहीं बैठ रहा है कभी बहुत सारी किता में खटी कर लिए कभी कोई guide धरी लाया तो वो नहीं होना चाहिए दूसरी इस student क्या करते है जैसे प्लिम्स पास होंगे तो उनके कोई परचित मजेस्टिट बन गया है कोई लड़का पुराने बैच में बन गया उसके पास भागे भागे जाए तू बता अरे भई उसकी सिती अलग थी और आपकी सिती अलग है और वो कभी बता भी नहीं सकता वो एक बार हो गया है पास दुबारा exam दे तो जरूरी नहीं है तो बता भी नहीं सकता क्योंकि उसे फेल होने के बहुत सारे अनुबब नहीं है हमें हमारे जीवन में बहुत अनुबब फेल होने के हमारे अपने और इतने सालों से इतने सालों से इस्टुएंट्स के आर जेस में कितने सारे आर जेस continue कराए तो हरे तरह से हम यह जानते हैं कि कैसे कैसे किस student को कैसा होना चाहिए और कैसे उसके तो हर student की स्थिति अलग है तो उसके पार एक mentor बहुत अच्छा है वो किसी magistrate के पास नहीं जाना किसी judge के पास नहीं जाना किसी और से नहीं पूछना किसी interview देने वाले से नहीं पूछना आप अपने teacher से पूछो क्योंकि वो expert है दूसरा सबसे पहले important area को तैकरना syllabus ले लिया जो भी act ले रहे हैं कोई सा act ले लिया इनने में ये संबावित question है तीन तरह के questions पूछे आते हैं very short question very short question वो होते हैं जो आपने अभी exam दिया जैसे पंदर question पूछ लिए तीस number के तो दो दो number के question जो छोटे छोटे तीन ती number के question आते हैं वो question बहुत छोटे होते हैं उनमें बहुत short में लिखना है आपको तो वो तो pre वाले ही हैं जो pre में आपने तयारी की लेकिन उन questions को भी हर area से वो question नहीं आते हैं तो उनमें उनको तहकरना कि important area यह है आपको अपना एक syllabus बनाना है syllabus कैसे बनाऊगे जैसे अभी constitution की बात चल लगी तो constitution में बात करें तो constitution के topics बनाऊगे जैसे एक topic चला गया हम preamble में चलेगे दूसरे में चलेगे फिर हम citizenship में चलेगे तीसरे में चलेगे तो fundamental rights में fundamental rights में सब topics बनाईए अलग-अलग-अलग-अलग-अलग तो उसमें पांसाद topics बनेंगे फिर आप चलेगे डायक्टिव पिंसिपल अब स्टेट पॉलिसिस का ऐसे करके important part तो बहुत briefing करनी है सबसे पहले कि ये ये चीज़ें पूछी जाएंगी तो जो syllabus आपका है कोई बत नहीं जो syllabus आपका है उस syllabus को elaborate करना है अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अससों में 10 से 15 page का syllabus तैयार होगा 20 page का syllabus तैयार होगा 20 page का syllabus किसका हो गया किनल लोग का 20 page का सिविल लोग का उसमें लगवग सारी चीज़ आएंगी बार-बार आपको वही पलटना है वही पलटना है और ये काम कराएगा आपका टीचर आपका मेंटर आपका गुरू यही काम तो करेगा अभी जैसे अभी मैं एक दो वीडियो सुनना था बोले ठीक है आप एक्जाम दीजिए लिखना सुरू किजिए अरे वही वह गलत लिखेगा बार-बार गलत लिखेगा तो गलत में यह एक्सपर्ट हो जाएगा कुशन आनसर करते रहे यह पास हो जाएगा उसमें सबसे कम तयारी करनी चाहिए ऐसे कैसे संबब है सबसे यादा सांदार तयारी सबसे यादा योग्य वैक्ति का सरण प्री में तो किसी की भी सरण काम आ जाती है इसमें सबसे सांदार मेंटोर होना ही जुरूरी है नहीं है तो नहीं होगा mentor आपको एक जटके में 20-30% उपर ले जाएगा इस पे एक उधारण में दे रहा हूँ मेरे एक student है रागविनलकाछवार 2010 की बात बता रहा हूँ आप लोग 2010 फरवरी के महिने में उन्होंने मेरे यहां जोइन किया और अभी वो इस समय दिश्टी जज पोस्टेड है डारेक्ट दिश्टी जज में हुआ थर्ड रेंक आई थी उनकी और अभी राजसमंद में दिश्टी जज है प्रिंसिबल दिश्टी जज लगे हूँ वो थे और भी लोग हैं मैंने उनका उधारन इसलिए ले रहा हूँ कि एक अच्छा उधारन है वो तो मैं ऐसे किलास पड़ाता था और वो किनल के टॉप लॉयर थे बढ़िया उनकी प्रैक्टिस चलती थी पंदर सोले जुनियर भी उनके साथ थे प्रैक्टिस में जुरूरी नहीं है किसी भी कंडिशन में बनना है आप मुझे यह बता दीजिए कैसे बनते हैं मैंने कहां तो मैंने के मैं बढ़ा रहा हूं ना आप पढ़ो दीमें दीमें आपको आर झाले नहीं सर में सब्सक्राइब साथeston में आप अबाच को ह्के तो बोचो के अब क्या हुआ कि दूसरे दिन क्लास में मैंने उनके और दोस्तों से पूछा क्योंकि एडी जगा रायस्थान में अकेला मेरे ही भैच था और उस समय दो जाद रसमें कोई बैच चला ही नहीं रहा था और उसाट सप्तर एड़ोगेट थे तो मैंना और हों से पूचा है मैं नेगे वो रगूजी नहीं आए नहीं गरते हो तो वह french कहने लगे कि पता नहीं ढोले दो दिन से आनी गाए वो तीसे दिन थीसे दिन आए तो जैसे ही मैने क्लास शोड भी सामका भी मैच 된 तो जैसे ही मैं क्लास शोड से तो मैopf unbelievably मुझे पांच मिनुट मिलना था तो मैंने का आजाओ केविन में तो अखवार में लिप्टे हुए क्योंकि उस समय जो नोट थे वो सौ सव वाले थे तो ज्यादा थे गड़िया ज्यादा थे तो उन्होंने उले सर में पांच लाख रुपी लिए यह मैं आपको वह एक्चु पांच लाख की विवस्था करें तो ले सर में ले आया बाद में पता किया कहां से लाए वो अपने ससुराल से लाए तो पांच लाख रुपी लाख के फिर मैंने उन्हें गिना गड़ियों को गिना एक ने गिना तो गड़ियों को गिना मैंने तो गड़ियों को गिना मैंन कि सर मेरी तीन दो बेटियां है और ऐसे से मेरे परवार है मैं तो मैं आपको केसिस कितने हैं तो मैं आपको समय खरीदने के लिए कुछ पैसे देता हूं कि वह उले समय खरीदने के लिए सर समय कहा से आएगा मैं ने का देखो यह जेड़ लाख रुपया तो दो लाख रुपया तो आपके ऑफिस के जो जूनियर हैं उनकी सेल्ली के हैं यह उनसे अरे सर यह तो बैसी बताते मैं ना वो मेरे ऐसे विद्धाती रहे मैंने कहा यह न नीमी कहा ऐसा इस्टुएंट मुझे मिला नहीं एक और मिला अतुल अभी एडिशनल एस पी है वो उसकी भी एक कहानी है बतामगा उसको लिए तो दो-तीन लोग ऐसे मिले पूरे उसमें जिनों ने जैसे कहान वैसे ही किया तो मैंने यह पैसे आपको उनके लिए और यह आ अभी आपको मिले करेंगे आपको ढहिए है यह पैसे आपको नाहीं जहें लाग रुपे आपके लिए जसमें आपको किताव है जो आपकी मर्जी से जो तो मैं बिजली उस समय घोड़ी सी जाना जहता था तो खट से वो दूसर दिनी बोले मेरे से भोन इससे मतलब हीए कि आप की समस्या क्या है आपके पास बहुत साइस ब्हुत रहाज़ा यह थोड़ी लिख आओंगे समझेह है नहीं, तो उन्होंने वही किया हैं, रोजाना विजली जाते हैं और परिसानी होती है, मैं आज इनुबर्टर खांगे थी ज़िवस्चार कोई बयुधान नहीं आना चाहिए, एक instrument और थी मेरी उसकी APO में तो first rank आई थी first या second rank आई थी उसकी तो उसने वो भी magistrate लग रही है अब साइद ACGM या CGM CGM है कहीं तो उसने उसकी आदत थी कि कपड़े मेरे को नहीं धुलने वही मैं दो भी धोड़ी हूँ जो मैं कपड़े दुलूँगों मेरे को तो magistrate बनना है तो कपड़े दो भी से दुलबा लिया हर चीज दूसरों से करवा लिया क्योंकि समय चाहिए अपने को समय की बचर चाहिए दूसरे के पास समय खाना सर में नहीं खाती मैं एक लड़की है इसनिया जाता अभी मैंस्टेट है सीजेम होगी सायद अभी तो मुझे पता नहीं मुझे बहुत टाइम से मिला नहीं उससे यह उसकी बता रहा हूँ तो बहुत सारे काम दूसरों से करवाती थी और अपने लिये सारा समय बचाती थी और उसका भी इस तरह हुआ तो यह कुछ कहानिया हैं जो मेरे अपने अनुभव हैं बई शेकड़ों बच्चे शेकड़ों स्टूरेंट मैं स्टेट लगे हुए हैं इस समय इकीस लोग डिश्टी जज केटर में लगे हुए हैं तो यह इनकी कहानियां सबकी मेरे पास हैं उन रागवेंदर काचवाल जी का पहले अटेम्ट में एडीजे में हुआ वो बैकेंसी रद्द कर दी दूसरे में फिर दुबारा दिया उन्होंने दुबारा में फिर हुआ और दुबारा में तो उनों ने गा है सर मेरे को इस बार रैंक चाहिए मुझे क्या करना पड़ेगा मैंने का मेरी तरह सुबह जल्दी जगा करो सुबह यह पता हैं वो मेरे वो एक दिन अपनी कार में रखके सारा सामान लेकर आगे वो ले सर मैं आपके साथ ही रहूँआ जब मैं अकेला ही रहता था तो मेरे साथ ही सिफ्ट कर लिया मेरे रूम में जिस में मैं रहता था उसी में सिफ्ट कर लिया जिस फ्लैट में मैं रहता था उसी फ्लैट में आ गए साथ ही रहने लगे उस बचार्वय जग्ना ये वो तो ये सब करने के लिए उन्होंöst अईसा किया और अंग्रे जी कमजोर थी इंग्लिस उनकी कमजोर थी इंग्लिस अच्छी नहीं थी तो इंग्लिस में पंकसर ने उन्हें इतना सहयोग किया आप ये देखो कि वो हिंदी मीडियम इस्टूरेंट थे और इंग्लिस मीडियम इस्टूरेंट के भी उनसे ज्यादा नमबर नहीं आए उनके 34 मार्स आए 50 में से कितने 34 हिंदी मीडियम इस्टूरेंट 34 मार्स और जिसकी फर्स्ट रैंक आई थी जिसकी फर्स्ट रैंक आई थी वो इंग्लिस मीडियम ही थे उनके भी इंग्लिस में उन्होंने तो बच्पन से इंग्लिस पढ़ी थी ना उनके इंग्लिस में 24 नंबर थे दस नंबर मला उनके बराबर पूरे देश बरके जितने इस्ट्वेंट्स ने इक्जाम दिया उतने नंबर नहीं आये थे हिंदी मीठिया ये करिसमा किया पंकसर लो अर बागी सब बताएंगे उसमें क्या-क्या हुआ तो भी तो फिर में उधारन बता रहा हूं और लोग के पेपर में उनके जो मार्क्स हैं एक पेपर में तो आए वो इनके क्रिमनल लॉव में 69 और सिभिल लोग के पेपर में 72 हंडेड में से अब आप देखो करीब करीब 70% 70 20% इसको लिया हो तो टॉपर्स की इसकी बाई 210 नंबर हो गए 300 में से टॉपर हो गए आप तो और कुशन आता है कि क्या लाई जा सकते हैं लाई जा सकते हैं पहले लोग इसमें आरजेस में तो जज्मेंट राइटिंग आती नहीं थी एटीजे में आती थी वही एटीजे का पैटर्न होने इसमें तो चार्ज फ्रेमिंग और जज्मेंट राइटिंग उसमें पहले भी थी तो यह इस तरह है यह हो सकता है और कोई प्रशन आपका राजिस्थली का रोड मैप क्या रहेगा मेंस की प्रपरेशन के नहीं यह अच्छा अच्छा प्रशन है असब राजिस्थली का रोड मैप तो बिल्कुल डिफरेंट रहने वाला है पहली बात तो क्या है कि हम सिर्फ और सिर्फ सीमेंट तो एक तो पर्सनल मेंटर्शिप के लिए मैंने यह कह दिया कि भई सीमेंट इस्टुएंट को लेंगे दूसरा फिर हम यह सब बनाएंगे यह सब बनाएंगे नोट कैसे कैसे त्यार करने हैं तीसरा कि हम इन सब को लिखेंगे इनको लिखेंगे कैसे कैसे लिखना है और उ दो तीन रिजटर में होंगे, तो तीन रिजटर करेंगे, और dessa का एक रिजटर आपके पास होगा, और एक रिजटर आपका ह zajutiveklär का हैं। तो इस तरह हम उसको तयार करेंगे और उसमें उसमें जैसे 46 पेपर ले रखें तो पहले तो हम तयार कराएंगे ना तयार कराएंगे हम कहेंगे पेपर करो तो 46 पेपर को जो हमने बना रखें हमारे हिसाब से डिजाइन कर रखें उन पेपर को सारे स्टुएंट से कराएंगे और उसमें हम खुदी चेक करेंगे कि ये गलती रह रही है ये ये हो रहा है तो इसको भी बताएंगे और इसमें किलास बहुत महत्वपून है प्री की किलास बहुत अलग प्रकार की होती है और मेंस की क्लास बहुत अलग प्रकार की होती है means के students को एक level के student अलग छाट ली गए हैं और उने students को फिर अलग से ऐसे बताना है कि भाई इस part को ऐसे ऐसे तैयार करो उनके notes को prepare कराना है क्योंकि आपके question में थोड़ा सा और add कर दूँ कि आप ये भी पूछ सकते हो कि तैयार कैसे करें या बेरेक्ट से करें या बुक से करें ये एक तो उसके लिए जब आपने ये तैयार करकर अलग कर लिया है तो थोड़े दिन मेंуем बेरेक्ट को भी तलाँ जली बेरेक्ट में जितने आवशक्ता है उतना उताल लिया बेरेक्ट को भी नहीं आपके notes और बहुत लोजिकल है मेन एग्जामनेशन, जैसे, कुश्चन आते हैं, हम क्लास में क्या कराने वाले हैं, जैसे, हमने कुछ चीज पढ़ाई, वहीं कुश्चन दे दिया, लिखो भाई अभी, आपके पास पांच मुनट हैं, पांच मुनट में दिखाओ, क्या-क्या, इस्टुएंट को खड़ा किया, पांच साथ दास इस्टुएंट को ये लिखाए, ये लिखाए, दोको इसमें इतने नम्मर आएंगे, इतने आएंगे, ये गलती की, ये गलती की, ये गलती, ये पर डे ऐसे कराना है, ये टेस्स सीरिस में नहीं हो सकता, ये तो क्लास में इसमें connectivity बहुत जरूरी है, कोई question लिखा है, उसका answer आप एक जगह से नहीं उतार सकते हैं, दूसरी जगहों से भी connect करना है उसके answer को, यहां से भी लेना है, यहां से भी लेना है, यहां से भी लेना है, हम बताएंगे ना, यहां से connect करो इसको, यहां से, वो part आपके, जैसे, म बात कर रहे है, तो हो सकता है कि आपको कोई बात, वहां से भी लेनी हो, IPC से भी लेनी हो, कोई दूसरी जगह से भी लेनी हो, तो वहां से connect कराएंगे, तो वो तयार हम खुद कराएंगे, और हमें पता लग जाएगा क्या score कर रहे हो, देखो, पिछले बार के, 40 students select हुए, यहां से राजस्तली से, उन students में से, मैंने एक काम किया, पिछले बार बहुत मेहनत करनी पड़ी इस बात की, कि यह analysis किया, कि जिनके प्री में इतने marks थे, वो पास हुए, जिनके इतने थे, वो पास नहीं हुए, यह मैंने एक analysis किया, आप देखोगे कि जिनकी cut-off नीचे थ जिनके cut-off कम है, उन्हें भी पास कराया जा सकता है, आप यह qualifying था, इसमें कोई merit तो बनानी नहीं थी, और कोई यह कहता है कि मेरे 85 हो गए, 90 हो गए, तो मैं ज्यादा उचार हो गए, ऐसा कुछ नहीं है, जो cut-off का last number है, वो भी उसे 85 बाले को पीछे छोड़ सकता है, यद उसने सही कोच, सही गुरू को तय कर रखा है, तो, यह सारा का सारा खेल इसी का है, क्योंकि selection का आधार है, मेरे एक्जामनेश है, प्री तो होड़ी है, इसमें ही समसे अच्छी तयारी करनी चाहिए, इसमें कNews में सर, development और अदर इसमai कितना परसें रेटेंश जाना के पार्ट का होना से है, तैंडिक दो पहली बात ऐसे को समझो, ऐसे कैसे लिखना है यह थोड़ा समझो बागी तो इंग्लिस में या हिंदी में हिंदी के और इंग्लिस के एक्सपर्ट बताएंगे लेकिन जो मेरे अपने अनुबब का है आरेस में एक बार एक jas में आया आया कस्मीर की स्वायत्तथा पहले अब कस्मीर की स्वायत्तथा पर जो एसे पूछा गया था उस ऐसे में एक ही ऐसे लिखवाने आया अभी तो तीन दिन आ रहे हैं एक ही ऐसे लिखाने आया था कि कस्मीर की स्वायतता अब कस्मीर की स्वायतता पर ऐसे लिखना था कस्मीर की स्वायतता का ऐसे किताबों में था ही नहीं उस समय किताबों में तो था ही नहीं वो वाला ऐसे पूछा अब आप लिखोगो कैसे पहली बात तो ये है कि कहां है कसमीर क्यों स्वायत को चाहिए क्या बात है तो वो कहानी वो आवशकता वो आपको पता दो होनी चाहिए तो आप उसके वारे में कुछ जानते ही नहीं है तो लिखेंगे कैसे तो पहले तो हमारे पास कुछ कांटेंट होना चाहिए दूसरा कंटेंट पास आगया तो कंटेंट की सुरुवात हम कैसे करें हम हमें जिन गुरो जी ने सेविल सर्विश इसमें एक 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 अलगी पेपर होता था, पूरा पेपर ही ऐसे का होता था, अभी भी होता है, तो उन्होंने का भाई देखो ऐसे पीपल के पत्ते के समान होता है, तो मैंने का सर पीपल के पत्ते का क्या कंसेप्ट है, तो बोले ये बिंदू है, यहां से इस बिंदू को ऐसे ऐसे चले जाना है और जिस बिंदू से सुरू किया था उसी बिंदू पर लाके आके छोड़ना है तो कंटेंट को एक सिस्टेमेटिक जिससे के हरा आदमी जिससे जो भी पढ़े वो तत्काल समझ जाए कि अच्छा ये मामला है कि कजमीर क्या है क्यों लोग वहां स्वायतिता की मा मारा आए दे तो ऐसे करना है अब रही बात लेखनी की तो लेखनी तो निश्ट दूरूप से सुद्ध होनी ही चाहिए